Apple ने M1 chip के साथ मैकबुक निकाले थे 2020 में और उस समय उनका सबसे अफोर्डेबल लैपटॉप था M1 MacBook Air। लेकिन 2020 का जो लैपटॉप है, क्या आप 2023 में यहाँ पे यूज कर सकते हो? ये एक ऐसा सवाल है अक्सर लोग मेरे को यहाँ पे पूछते हैं। देखो, मैंने M1 का MacBook Air भी चलाया, प्लस मैं खुद M1 MacBook Pro को भी यूज किया और देखा तो M1 chip 2023 में भी बहुत कमाल की है। मतलब कि बात करें, अगर ये लैपटॉप M1 MacBook Air आपको अंडर एटी थाउजेंड रुपीज में अगर आपको अभी भी मार्केट में देखने को मिले तो आपको क्या इसे लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए? मेरे हिसाब से यहाँ पे आप ले सकते हो। बाय the way, अगर M1 MacBook Air को चेकआउट करना चाहते हैं तो व्यू प्रोडक्ट्स के अंदर टैग कर दिया, वहां जाके आप इसे चेक कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं आखिर इस लैपटॉप पे और जो Apple के बाकी लैपटॉप है उनमें डिफरेंस यहाँ पर क्या है। देखो, सिंपल सी बात है कि जो M1 MacBook Air है इसके अंदर आपको एक तो M1 chip मिलेगी, बेस मॉडल में एट जीबी की रैम है, टू फिफ्टी सिक्स जीबी की स्टोरेज है, दो थंडरबोल्ट टाइप सी वाले पोर्ट आपको देखने को मिलते हैं, यहाँ पे कोई भी टच बार देखने को नहीं मिलती है, थर्टीन इंच का डिस्प्ले है और जो फोर्स टच पैड होता है ना वो यहाँ पे देखने को मिलता है। यानी कि जितने भी मैकबुक के जेस्चर्स होते हैं सबको सपोर्ट करता है, टाइपिंग का एक्सपीरियंस भी अच्छा है, प्लस बैटरी लाइफ आपको अभी भी काफी अच्छी देखने को मिल रही है 2023 में भी। मतलब कि इस पर्टिकुलर प्राइस रेंज में आपको कोई दूसरा लैपटॉप इतनी अच्छी बैटरी लाइफ प्रोवाइड नहीं कर पाएगा अगर मैं इसे सिर्फ विंडोज विंडोज से कंपेयर करूँ तो। लेकिन बात करें तो M1 और जो M2 वाला आता है उसके अंदर प्राइस डिफरेंस बहुत ज्यादा है, तो क्या आप लोग को M1 लेना चाहिए कि M2 लेना चाहिए? चलिए इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, M1 chip और M2 chip में उतना बड़ा डिफरेंस नहीं है और M2 जो मैकबुक आते हैं उनके अंदर और ज्यादा इंप्रूवमेंट इन्होंने करे। लेकिन अगर मैं इसको इसके प्रो मॉडल से अगर कंपेयर करूं तो प्रो मॉडल में आपको स्लाइटली बेटर स्पीकर मिलेंगे, टच बार मिल जाएगी, यहाँ पे आपको डिस्प्ले डेफिनेटली थोड़ा बेटर देखने को मिलेगा और हाँ, एक इंपॉर्टेंट चीज है चार्जिंग स्पीड देखने को मिलेगी, क्योंकि अभी भी जो M1 MacBook Air है ना वो सिर्फ थर्टी वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। लेकिन इसके साथ ही बात करें तो जो M1 MacBook Pro जो अभी भी मैं यूज कर रहा हूँ वो सॉफ्टवेयर बहुत अच्छे तरीके से चला लेता है, चाहे हम बात करें फाइनल कट चलाने की या वेब ब्राउजिंग की, बहुत अच्छे तरीके से चलाता है, प्लस बैटरी बैकअप भी अच्छा देता है। यहाँ तक कि M1 MacBook Pro में फैंस है, लेकिन आज तक मैंने उनकी फैंस की आवाज कभी भी नहीं सुनी, पर कितना भी ज्यादा लोड डालो। और M1 MacBook Air में आपको फैंस देखने को मिलते भी नहीं है। शुरुआत में ऐसा लगा था कि ये एक प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन अब देख के लगता है कि M1 chip को इतने अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया है कि यहाँ पे उसके अंदर फैंस की जरूरत नहीं है, इसलिए थर्मल्स, परफॉर्मेंस, ये सारी चीजें यहाँ पे काफी अच्छी हैं। अगर किसी स्टूडेंट को एक ऐसा लैपटॉप चाहिए जो ऑलराउंडर हो, पतला हो, हल्का हो, उसको यहाँ पर अगर लेना चाहता है तो ले सकता है। कमी कुछ चीजें मैं बता सकता हूँ, टू फिफ्टी सिक्स जीबी स्टोरेज वाला वर्जन ही यहाँ पे सबसे अच्छा है, उसे ही जाके आप लीजिएगा। इसके हायर एंड वर्जन में उतनी वैल्यू फॉर मनी नहीं मिलती। अगर आपको ज्यादा स्टोरेज की रिक्वायरमेंट है, यहाँ पे एक एक्सटर्नल एसएसडी ले ले, कई बार सेल में काफी अच्छी डील्स आ जाती है, तो वो एक बेटर चॉइस होगी। इसके साथ ही कार्ड रीडर देखने को नहीं मिलता और इन सब के लिए आपको एक अलग से डोंगल लेना पड़ेगा, ये कमी है इसके साथ। इसके साथ ही बात करें अपडेट्स वगैरह में तो डेफिनेटली अपडेट्स अभी भी ले रहा है और Apple इसे लॉन्ग टर्म तक सपोर्ट करती रहेगी। M1 chip जो थी वो इंटेल के कंपैरिजन में काफी एडवांस थी, तो अगर अभी भी आप इस लैपटॉप को लेते हैं तो लंबे समय तक यहाँ पे आप अच्छे तरीके से काम निकाल सकते हैं।
इसके साथ एक कमी यहाँ पर हो सकती है कुछ लोगों के लिए जो लोग विंडोज बेस्ड सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हैं। हालांकि विंडोज को आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं, ये चीज आज के समय में पॉसिबल है M1 chip के अंदर, लेकिन फिर भी कुछ जो विंडोज बेस्ड लैपटॉप्स होते हैं वो कई बार कुछ एप्लीकेशन में ज्यादा बेटर परफॉर्म करते हैं जो उसके हार्डवेयर उसके हिसाब से पूरी तरीके से यहाँ पे डिजाइंड है। तो अगर आपकी रिक्वायरमेंट अगर Mac OS के अंदर चल जाती है तो आप जो सॉफ्टवेयर यूज करने वाले हो सारी चीजें यहाँ पे चल सकती है, या फिर बिल्कुल कैजुअल टास्क करना चाहते हो, कुछ नई चीज सीखना चाहते हैं तो आप इसके ऊपर जा सकते हैं। लेकिन अगर आपकी रिक्वायरमेंट कोई ऐसा काम करने के लिए जो सिर्फ विंडोज में हो सकता है तो मैं बोलूंगा कि M1 को थोड़ा सा अवॉइड कर सकते हैं आप। भले आप उसमें विंडोज चला ले, लेकिन काफी सारे स्पेसिफिक टास्क होते हैं, जैसे कई बार प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर अगर आपको चलाना है तो वो आपका विंडोज में ही थोड़ा सा बेटर चलेगा। ये एक सजेशन रहेगा आप लोगों के लिए। लेकिन ओवरऑल विंडोज और मैक दोनों ही अपनी अपनी जगह अच्छे हैं, दोनों की जंग अपनी अपनी जगह चलती रहती है। हालांकि M1 MacBook Air लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए तो सच बताऊं ले सकते हो 2023 में भी अंडर 80,000 रुपीज में अभी भी सबसे बेस्ट लैपटॉप है Apple की तरफ से। तो हाँ, ये कहानी होती है M1 MacBook Air की। बाय the way इस लैपटॉप को आप चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे व्यू प्रोडक्ट्स के अंदर टैग कर दिया है। बाय the way आप लोग क्या सोचते हैं M1 MacBook Air के बारे में, ये बात नीचे कमेंट में बताना ना भूलना। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.